पन्वेल में बोले डीजेपी विधायक निरंजन डावखरे महाविकास आघाडी सरकार ने महराष्ट को गर्द में ठकेला। कोंकर ग्रेजवेट विधायक निरंजन डावखरे ने उद्धो सरकार पर गंभीर आरोप लगाते हुए उसे निकम्मी सरकार करार दिया है। अधाकरे के नेत्रोत में चल रही महाविकास आघाडी सरकार की नियत और कारेप्राली दोनों ही खराब हैं, जिसके चलते महराष्ट एक साल के फीतर ही गर्द में चला गया है। हमने देखा है कि ये 365 दिन ये जो सरकार चली है इसने महाराष्ट को एक उल्टी दिशा में नेने का पाप किया है। इसमें ये सरकार का स्थगिती सरकार करके भी नाम पड़ा है, पल्टू सरकार करके भी नाम पड़ा है, बदली सरकार करके भी नाम पड़ा है। क्योंकि मंत्राले में जो बदलियों के एजेंट आज घूम रहे हैं उसके वज़े से सिर्फ बदलियों में बहुत बड़े पहमानें पर प्रश्टाचार हो रहा है और जो निड़नाई ये ले रहे हैं वो शिक्षन का हो मेसीबी का हो उसमें हर बार एक पलटने का काम ये सरक मंत्री ये कहते हैं कि हम M.A.C.B. में के दरों में कोई सबलत नहीं दे सकते आज जिस सवें कोरोना में लोगों की नोक्रियां गई ہیں जो आधे पकार में काम कर रहे हैं उनके लिए आज ये दिलासाब बहुत जलूरी है और उसके लिए भार्रादिया जन्तापार्टी निश प्रगडा लगाने का काम इस सरकार के सत्ताधरी, मंत्री और आमदार कर रहे हैं यह भी हमें दिख रहा है और इसके लिए ये 365 दिन जो सरकार चली है इसमें निशित ही महाराश्रा का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है